इस वाली वीडियो में बात करते हैं राउटर में सिक्योरिटी पार्ट की, राइट? कि सिक्योरिटी के लिए लाइक राउटर पे पासवर्ड्स कैसे लगाएं हम। लाइक जैसे अगर आप एग्जांपल देखेंगे कि अगर आप किसी राउटर को लें, राइट, फर्स्ट टाइम अगर आपने कोई राउटर ख़रीदा, उसमें आपने कंसोल से एक्सेस किया, सीएलआई में जब जाएंगे तो आपको डायरेक्ट फर्स्ट मोड में ले जाएगा वो, राइट। फर्स्ट मोड में इनेबल लिखेंगे तो सेकंड मोड में ले जाएगा, थर्ड मोड में। तो ये आपका सिक्योर एक्सेस नहीं हुआ। ऐसे तो कोई भी कंसोल लगाएगा और आपके राउटर में एंटर कर जाएगा। आपको क्या करना है, अपने कंसोल पे, अपने यूज़र मोड पे पासवर्ड्स लगाने हैं। तो देखिए राउटर जो है पासवर्ड सपोर्ट करता है कौन से किस तरह से, ये सब हम इस वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। यूज़र मोड पे आप एक पासवर्ड लगा सकते हैं। It means क्या हुआ कि आप जैसे ही इनेबल लिख के एंटर करें तो आपको सेकंड मोड में ना जाने दे, एक पासवर्ड मांगे आपसे, वो रहेगा आपका यूज़र मोड पासवर्ड। फिर कंसोल पासवर्ड का मतलब क्या हुआ कि राउटर में कंसोल पे एंट्री करते ही, जैसे अभी आप एंटर करेंगे ना, जस्ट एंटर, फर्स्ट मोड में भी नहीं जाएंगे आप, यही पासवर्ड मांगेगा आपसे। So that is your console password. Aux password अभी आजकल देखिए ऑक्स पोर्ट आते भी नहीं डिवाइसेस में, ये रिमोट कॉन्फ़िगरेशन के लिए यूज़ होता था। एक राउटर दिल्ली में, एक चंडीगढ़ में, दोनों network पे हैं, मॉडम की लाइन के थ्रू वो कनेक्टेड है, फिजिकल लाइन होती थी, राइट। अलग से डाटा ट्रांसफ़र के लिए तो है ही एक लाइन आपने बिछाई हुई है केबल, तो अलग से रिमोट के लिए भी आपको दूसरी लाइन यूज़ करनी है। इसके लिए आजकल आप कौन सा यूज़ करते हैं, टेलनेट एंड एसएसएच। तो हम ऑक्स का थोड़ा सा मैं बता दूंगा आपको। जैसे राउटर पे आप जाते हैं, फिजिकली इस राउटर को देखते हैं आप, तो ये आपको पोर्ट दिखता है ब्लैक कलर वाला, aux port, see this one. तो अभी तो आपको I think नए राउटर में तो हाँ, पुराने पे ज़्यादातर काम करने को मिलेगा तो ठीक है, it will be there. और आपको ये सिक्योर करना है, I will tell you कि कैसे आपको ऑक्स मोड पे भी पासवर्ड लगाना है, ठीक है। तो उसके बाद फिर आपका टेलनेट और एस एस एच रहेगा। तो अभी देखिए हम सीखते हैं यूज़र मोड के पासवर्ड कैसे सेट करें, राइट। तो दो पासवर्ड हैं जो लग सकते हैं, एक इनेबल पासवर्ड और एक इनेबल सीक्रेट। तो इनेबल पासवर्ड आपका पुराना पासवर्ड है जो 11 पॉइंट समथिंग जो वर्जन्स हैं cisco iOS के। कैसे चेक करेंगे वर्जन, शो वर्जन कमांड चलाइए। जैसे आप इस राउटर में जाके शो वर्जन कमांड रन करेंगे तो आपको दिखेगा आपका iOS version. तो इनेबल शो वर्जन अगर आप देखें यहाँ से आपका iOS रहेगा, it is 12.1। तो इससे पहले जो 11 10 वाले वर्जन थे ना iOS के, वहाँ पे आपका चलता था इनेबल पासवर्ड। अनसिक्योर था क्योंकि एज it is password आपका दिख जाता था और उसको आप ब्रेक कर सकते थे इजीली। ये सिक्योर क्यों है? क्योंकि आपका ये इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में रहता है, एम डी फाइव, अ, encryption है। ये मैं सारा आपको प्रैक्टिकल करके ही दिखाता हूँ। चलिए, सपोज आपने राउटर में पासवर्ड लगा दिया, कैसे लगाएंगे? कमांड देखिए क्या है, इनेबल पासवर्ड लगाने के लिए कमांड है इनेबल पासवर्ड, ये कमांड है। अब जो लिखेंगे आप वो आपका पासवर्ड बनेगा। सपोज 123 एंटर, ये पासवर्ड क्या रहेगा आपका 123। सो do show run करिए, सारी कॉन्फ़िगरेशन कहाँ दिखाएगा? रन में। सी आपका पासवर्ड क्या है 123, और ये प्लेन टेक्स्ट है। मैंने बोला था ये अनसिक्योर है, क्यों? क्योंकि आप देख पा रहे हैं कि आपका पासवर्ड क्या है 123। जब आप आ, क्या बोलते हैं एक्सेस लेना चाहेंगे टेलनेट या एसएसएच, जब मैं आपको बताऊंगा उसके थ्रू जब आप उसमें डाटा भेजेंगे तो पासवर्ड एज it is जाएगा। अगर कोई वायर शार्क या अलग पैकेट कैप्चरर टूल यूज़ करता है तो आपका डाटा अगर वो कैप्चर करके रीड करेगा तो उसको दिखेगा एज it is आपका पासवर्ड, राइट। तो ये अनसिक्योर है। फिर आपका दूसरा पासवर्ड कौन सा है? इनेबल सीक्रेट। पहला कौन सा था? इनेबल पासवर्ड। दूसरा कौन सा था आपका? Enable secret. ये आप दोबारा से, और सेम पासवर्ड हम रेकमेंड नहीं करते कभी, तो सपोज 789 एंटर। इसको देखने के लिए do show run करेंगे अब आप जब, अब ये देखिए कितना फ़र्क है। ये प्लेन टेक्स्ट पासवर्ड था, ये आपका एनक्रिप्टेड पासवर्ड है। ये 5 क्या है इसका मतलब मैं आपको अभी समझाता हूँ। अच्छा, उस टाइम पे cisco ने थोड़ा सा प्रोटेक्ट करने के लिए क्या किया, एक कमांड दे दी सर्विस पासवर्ड encryption, कि जो आपके अनइनक्रिप्टेड पासवर्ड थे उनको थोड़ा बहुत सर्विस पासवर्ड आप उसको इनक्रिप्ट कर दो। तो वो इनक्रिप्शन लेवल लगता था आपका M D seven, message digest seven. ये बहुत कम सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाता है, बहुत कम कोडिंग देता है। ये आपको बहुत हाई लेवल सिक्योरिटी। कैसे? अभी एक और एग्जांपल दिखाता हूँ आपको। Do show run देखिए, ये एम डी सेवन को रिप्रेजेंट करता है, तो कितनी छोटी सी आपकी इंक्रिप्शन है। ये एम डी फाइव को डिनोट करता है, और देखिए आप कितना कितना फ़र्क है दोनों में। और एक फ़र्क दिखाता हूँ आपको क्या है दोनों में सिक्योरिटी का। आप इसको कॉपी करिए, अगर ये पैकेट में आप कैप्चर कर लेते हैं ना तो आप इसको इजीली डिकोड कर सकते हैं। कैसे? गूगल पे जाइए और यहाँ पे आप लिखिए कौन सा था ये, M D seven, M D seven password decrypt, see M D seven decrypt. तो कोई भी एक वेबसाइट ओपन करिए आप, उसमें अपना जो उधर से कॉपी किया था आपने वो पेस्ट कर दीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे ही आप पेस्ट करते हैं, सबमिट करवाते हैं, तो आपको पासवर्ड दिखा देगा 123। अगेन ये सिक्योर नहीं है, लेकिन इसी तरह से आप ट्राई करना एम डी फाइव वाले को, बहुत सारे लिंक ट्राई करना, आप उसको ब्रेक नहीं कर पाओगे। सो दैट्स द रीज़न कि जो आपका एम डी फाइव है, जो आपका इनेबल सीक्रेट है, वो वाला आपका सिक्योर है और ये आपका अनसिक्योर था। एक और चीज़ का ध्यान रखना है आपको पासवर्ड लगाते हुए, कई बार हम क्या करते हैं, इनेबल सीक्रेट हटाना है अगर कोई पासवर्ड तो क्या करेंगे, नो इनेबल सीक्रेट हटा दिया, नो इनेबल पासवर्ड हटा दिया। अच्छा, बाकी कॉन्फ़िगरेशंस भी हटानी है, अगर होस्ट नेम हटाना है तो नो होस्ट नेम हटा दिया, आईपी एड्रेस हटाना है इंटरफेस के अंदर से, इंटरफेस में जाइए, और नो आईपी एड्रेस कर दीजिए, आईपी हट गया। चेंज करना है तो अगेन आईपी एड्रेस आप दूसरा डाल दीजिए, ट्वेंटी या जो भी, राइट। तो नो से आप कोई भी कमांड हटा सकते हैं। जैसे डू शो रन करिए, यहाँ पे अगर आपको कुछ दिखता है ऐसा, जैसे कोई भी कमांड होगी, मैंने एग्जिट करके लिखा I P D H C P excluded address ten dot one, do show run करेंगे ये दिखेगा, मुझे ये हटानी है तो आप इसको कॉपी करिए यहाँ से, राइट। अगर आपको वैसे ही याद है तो अच्छी बात है, नो करके वो लिख दीजिए, नहीं तो मैं पेस्ट करता हूँ, एंटर, डू शो रन दोबारा करेंगे, देखिए यहाँ से हट गई। तो नो से आप कोई भी पूरी कमांड या फिर पोर्शन ऑफ द प्रोग्राम आप हटा सकते हैं, फाइन। अच्छा, मैं क्या बता रहा था कि इनेबल सीक्रेट आपने अगर लगा दिया है वन टू और यहाँ पे स्पेस दे दिया है, तो वन टू टू पासवर्ड नहीं होगा, one two space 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 then two, ये पासवर्ड होगा। तो स्पेस भी पासवर्ड में गिना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, राइट। चलिए अब इनेबल सीक्रेट लगा दिया मान लो मैंने वन टू थ्री, इनेबल पासवर्ड लगा दिया मैंने फोर फाइव सिक्स, सेव कर दिया मैंने डू राइट। अब एग्जिट करते हैं, एग्जिट करते हैं यहाँ से, वेरीफाई करके देख रहा हूँ कि हाँ जी पासवर्ड लगे या नहीं। ओके, तो यहाँ पे इनेबल जैसे ही लिख के एंटर करते हैं, सी आपसे पासवर्ड मांगता है। अगर आपने सिर्फ इनेबल पासवर्ड डाला होता तो आप डाल देते फोर फाइव सिक्स, अगर आपने सिर्फ इनेबल सीक्रेट डाला होता तो डाल देते वन टू थ्री। दोनों अगर लगाए हैं, जो कि रिकमेंडेड नहीं है, आप सिर्फ इनेबल सीक्रेट यूज़ करिए, वो आपके लिए काफ़ी है, राइट। लेकिन अगर दोनों भी लगा रखे हैं तो आपको इनेबल सीक्रेट पूछेगा, इनेबल पासवर्ड नहीं पूछेगा आपसे, राइट। तो इनेबल सीक्रेट आपका क्या है, वन टू थ्री, पासवर्ड दिखेगा नहीं सिक्योरिटी पर्पज से। एंटर करेंगे, सी आप दूसरे मोड में जा चुके हैं। So this is how you need password and you set password. ये मैंने यहाँ पे लिखा भी है कमांड, आप देख लीजिए। तो रिकमेंडेड कौन सा आपका अभी लेटेस्ट जो वर्जन है आईओएस के, इनेबल सीक्रेट वाला। ओके, तो ये तो आपने सिक्योर किया है आपका second mode, third mode, first mode तक आप जा पा रहे थे। सी फर्स्ट मोड के काम आप कर पाएंगे अगर आपके पास वो पासवर्ड नहीं है तो। सी जैसे क्या पिंग कर पाओगे आप, कुछ शो की कमांड रन कर पाओगे आप, ठीक है। तो आप, मैं चाहता हूँ कि बिल्कुल सिक्योर कर दूं, फर्स्ट मोड में भी ना जा पाऊँ। तो आप क्या करो, पासवर्ड से एंटर करो, थर्ड मोड में जाओ और कंसोल पे ही पासवर्ड लगा दो। सी लाइन कंसोल ज़ीरो। एक राउटर को एक्सेस करने के लिए दो तरीके हैं, दो लाइन है, एक आपका फिजिकल, एक आपका वर्चुअल। फिजिकल कौन सा है आपका, जो कंसोल से फिजिकल केबल लगा के आपने एक्सेस किया है, उस पर पासवर्ड लगाना, तो वो लाइन हुई कंसोल। और ज़ीरो क्यों लिखा, क्योंकि कंसोल का एक ही पोर्ट आपके पास, एक को इनिशियलाइज करना, एक को बोलना मीन्स ज़ीरो पहला, राइट, क्योंकि बाइनरी पढ़ रहे हैं हम, एंटर किया हमने।
उसके बाद दूसरी लाइन आती है वर्चुअल लाइन। कि आपने राउटर टू राउटर केबल लगा रखी है, कम्युनिकेशन आ रहा है, सब कुछ हो रहा है। अब उसी राउटर का एक राउटर से आपको तीसरे, फोर्थ, फिफ्थ राउटर का एक्सेस लेना है, तो आप टेलनेट और एसएसएच से ले सकते हैं, जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ कैसे। उसके लिए होगा आपका लाइन वी टी वाई। देखिए मैं इसको एग्जिट करता हूँ अगर यहाँ से, तो लाइन क्वेश्चन मार्क करोगे, बहुत सारी लाइंस हैं। तो मेन हम जो यूज़ करते हैं ऑक्स कंसोल, तो ऑक्स तो अभी नहीं करते बट फिर भी बताऊंगा मैं आपको, कंसोल एंड वी टी वाई। ये कंसोल फिजिकल कंसोल के लिए और वी टी वाई आपका टेलनेट और एस एस एच के लिए, वर्चुअल टर्मिनल, राइट। चलिए तो अभी मैं कंसोल पे पासवर्ड लगाना चाह रहा हूँ, जीरो लिखा, आप लिखिए पासवर्ड, पासवर्ड जो भी आप रखना चाहें, सपोज मैंने क्या रखा सेवन एट नाइन। अब देखिए पासवर्ड तो लगा दिया मैंने, आपको दिखाता हूँ यहाँ से मैं करके, एग्जिट करिए, एग्जिट करिए, फिर एग्जिट करिए, तो मुझसे तो कंसोल का पासवर्ड मांगा ही नहीं इसने, क्योंकि मैंने पासवर्ड लगा दिया, लॉगिन नहीं किया। और जो कंसोल का पासवर्ड है, एसएसएच का, टेलनेट का पासवर्ड है, वो बाय डिफ़ॉल्ट नो लॉगिन रहता है। ये कुछ ऐसा है विंडोज़ में आपने पासवर्ड लगा दिया लेकिन विंडो पासवर्ड पूछे ना आपसे, ठीक है। तो ये इसमें है ऐसा, तो मेरे को वो ऐसा नहीं चाहिए, इनेबल करवाना है क्या लॉगिन, वो इनेबल कराने के लिए देखिए दोबारा जाइए कंसोल में, सो इनेबल पासवर्ड डाला वन टू थ्री, इनेबल सीक्रेट वाला, third mode line console zero, password पहले लग चुका है, आप डू शो रन करके देख सकते हैं। लास्ट में जाइए बिल्कुल सी, तो मैंने सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन की कमांड चलाई थी, इसीलिए उसने सेवन एट नाइन को कन्वर्ट कर दिया है। हटानी है वो कमांड तो आपको नो सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन करना होगा, बट आई डोंट रिकमेंड, आप रखिए उसको। चलिए अब आप क्या करिए, लॉगिन एंटर, अब कर दीजिए सेव, एग्जिट करिए, फिर एग्जिट, फिर आप एग्जिट करके अब देखिए आपको एंटर नहीं करने देगा जब तक आप कंसोल का पासवर्ड सेवन एट नाइन नहीं डालेंगे। तो ये ब्यूटी है कंसोल के पासवर्ड की, आपको बिल्कुल किसी भी मोड में नहीं जाने देगा जब तक आप कंसोल का पासवर्ड नहीं डालोगे, ठीक है। इसी तरह से आपको अगर एस एस, सॉरी ऑक्सिलरी का पासवर्ड लगाना है तो आप थर्ड मोड में जाइए, लाइन कंसोल की जगह कौन सा यूज़ करिए, ऑक्स, वो भी एक ही था तो ज़ीरो, पासवर्ड रखिए कुछ भी आप, मैंने सेवन एट नाइन ही रखा है, लॉगिन करिए, एग्जिट, बट मैं इसका प्रैक्टिकल नहीं दिखा पाऊंगा आपको, दैट्स इट, बस इतना करके छोड़ दीजिए, आपका ऑक्सपोर्ट सिक्योर हो चुका है, फाइन। तो कंसोल का मैंने आपको बता दिया क्यों यूज़ करते हैं, अनऑथराइज्ड आपके यूज़र जो हैं वो कंसोल पोर्ट का एक्सेस लेके आपके डिवाइस में चेंजेस ना कर पाएँ। सो ये फिजिकल लाइन पे अप्लाई हो रहा है। ऑक्स मैंने बता दिया आपको रिमोट के लिए, फिजिकल लाइन अगेन। फिर आते हैं आपके टेलनेट के और एसएसएच के पासवर्ड जो आप सिक्योर करते हैं आपकी वर्चुअल लाइन, राइट। तो इस वीडियो में इतना ही हम बात करेंगे, अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा टेलनेट और एसएसएच आपको कैसे कॉन्फ़िगर करना है, right. Stay safe and stay happy, thank you, bye.